हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। और इरिगेशन की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग अपना अगला टॉपिक Tubewell Irrigation स्टार्ट करेंगे। ये जितना भी मैंने अभी तक आप लोगों को पढ़ाया ट्यूबवेल, वेल, ये सब Lift Irrigation के पार्ट है। Lift Irrigation के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब अंडर ग्रेविटी फ्लो किसी ऊंची जगह पर पानी उपलब्ध ना हो तो फिर पानी को किसी न किसी जगह से उठा करके ऊपर लाया जाता है और उससे सिंचाई की जाती है। और Lift Irrigation के अंतर्गत ही हमने कुएं, तालाब, गड्ढे, नदियों, इन सब चीज़ों से पानी लेना सीखा है। जैसे ये सब पानी लेने के लिए अभी मैं ये बताऊंगा कि जब गड्ढे कुएं से पानी निकाल के बाहर सिंचाई तक पहुंचाना हो खेतों तक, तो फिर उसके लिए क्या व्यवस्था करेंगे। लेकिन पहले हम उनके सोर्सेस के बारे में जान लें। जैसे अगर हमें Lift Irrigation करना है तो हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत या किन किन जगहों से किया जा सकता है। तो अब गड्ढे, तालाब और नदियों का कोई खास रोल नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी बने होते हैं और उनसे पानी हमें पहुंचाना होता है। लेकिन वेल्स यानी कुएं जो निजी तौर पर भी बनाए जा सकते हैं और गवर्नमेंट के नियम के अनुसार भी बनाए जाते हैं। निजी का मतलब कोई प्राइवेट अपना चाहता है तो वो भी कुआं अपना बनवा सकता है, और ट्यूबवेल तो अब हर जगह हर घर में बनाए जाने लगे हैं, ठीक है। तो हमने वेल्स के बारे में पढ़ा। अभी देखिए हम केवल उन चीज़ों के बारे में पढ़ रहे हैं Lift Irrigation में जिनसे Lift Irrigation किया जाता है। लाइक जितने भी चीज़ें अभी हमने तालाब लिया, हमने हमने गड्ढा लिया, हमने नदी लिया। नदी क्यों ले रहा हूँ? कहेंगे सर नदियों से ऐसा तो नहीं होता है, नदियों से तो ऐसा नहीं होता है। लेकिन नदियों के लेने का सेंस है, एक सेकेंड, नदियों को लेने का सेंस यहाँ पर ये था कि नदियां हमेशा डाउन होती हैं, उनसे कैनाल निकाली जाती है जब बियर बना के, तब भले ही नहरों का तल उससे ऊपर हो जाता है, लेकिन नदियां जहां भी रहती हैं वो उस जगह पर निचले तल पर होती हैं हमेशा। अब ये कैसे, जो चीज़ें मैंने अभी बोली नदी और नहरों के बारे में, वो आपका जब मैं जैसे ही कैनाल हेडवर्क्स पढ़ाऊंगा, हेडवर्क्स डाइवर्जन पढ़ाऊंगा, तो वो चीज़ें आपको और स्पष्ट रूप से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो अभी तक हमने सोर्स के बारे में बात किया। अभी ठीक पहले हमने वेल्स के बारे में पढ़ा था कि कुएं कितने टाइप के होते हैं और कुएं से जुड़ी हुई टर्मिनोलॉजी हमने पढ़ी थी। उसको उसी लेवल पर मैंने स्टॉप किया था जितना डिप्लोमा में ज़रूरत है। हालांकि उससे न्यूमेरिकल भी आते हैं लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है ना। जो अभी इसके पहले लेक्चर मैंने आपको बताया उसमें बहुत सारी चीज़ें और हैं लेकिन वो आपके सिलेबस में नहीं। आपसे बस थ्योरी पूछा जाएगा कि कुएं कितने टाइप के होते हैं, कोई दे दिया कि कुएं के यील्डिंग पर थोड़ी सी टिप्पणी करिए, तो आप वो सब चीज़ें उनको समझा सकते हैं, ठीक है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Tubewell Irrigation के बारे में। तो Tubewell Irrigation का सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि वाई ट्यूबवेल, डिसएडवांटेज और एडवांटेज उसके क्या क्या है और कितने टाइप के ट्यूबवेल होते हैं। सबसे पहले हम लोग ये बात कर लें कि क्यों ट्यूबवेल। तो आप एक चीज़ जान लीजिए, अभी तक Lift Irrigation में जहाँ पर नहरों का पानी अवेलेबल नहीं है, उसके लिए आपने जो भी व्यवस्थाएं की अभी तक, ठीक है, वो सारी व्यवस्थाएं किसके अंतर्गत थी, किस तरीके की व्यवस्थाएं थी सारी की सारी, कि ओपन सोर्स था पानी का, ठीक है। और ट्यूबवेल क्या है, ट्यूबवेल निजी तौर पर एक, जब भी मैंने कल ही बताया था ट्यूबवेल वाले में कि जब भी कोई बंद पाइप जमीन के अंदर धंसाई जाती है और उसके माध्यम से पानी को ऊपर सक करके निकाला जाता है, सक्शन के लिए आप कोई भी यांत्रिक विधि अपना सकते हैं, ठीक है ना। और उसके लिए आपको पावर की जरूरत पड़ेगी, इलेक्ट्रिसिटी भी चाहिए, लाइक मोटर का यूज करके आप पानी को ऊपर खींच सकते हैं, ठीक है। अब उसके लिए पंप की जरूरत पड़ेगी, जाहिर सी बात है, तो पंप आपका जैसा जरूरत हो वैसा यूज करिए। रेसिप्रोकेटिंग पंप है, आप हाइड्रोलिक्स में अगर पढ़े होंगे पंपों के बारे में तो पंप आपने पढ़ा होगा, रेसिप्रोकेटिंग है, डिस्प्लेसमेंट है, या फिर आप जो आपका सेंट्रीफ्यूगल है, जो सबसे ज़्यादा फेमस है वो सेंट्रीफ्यूगल पंप है, ठीक है। तो इन सारे पंप का यूज करके आप पानी को ऊपर खींच सकते हैं, ठीक है। लेकिन पंप में दो पार्ट होते हैं, एक तो वो जो एनर्जी से प्रेशर जनरेट करता है वो पार्ट तो ऊपर होता है पाइप में, ठीक है। लेकिन कुछ नीचे का जो पोर्शन होता है जो सिविल इंजीनियर के जिम्मे आता है, वो पोर्शन है उसकी बोरिंग का, और बोरिंग कैसे की जाएगी उसका, ठीक है ना। तो ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया होगा कि जब भी कुएं वगैरह से पानी की बात करते हैं तो डिस्चार्ज काफ़ी कम मिल पाता है हमें, लाइक तीन से छः लीटर आपकी बुक के डेटा के अकॉर्डिंग तीन से छः लीटर प्रति सेकंड ही पानी हम पा सकते हैं। किससे? कुएं से या फिर तालाबों से अगर हम पानी लेने का प्रयास करें मैनुअली तो तीन से छः लीटर पानी प्रति सेकंड पा सकते हैं। लेकिन अगर हम भूमिगत जल यानी ग्राउंड वाटर टेबल से पानी लेने का प्रयास करें ऊपर खींचने का, तो 15 से 20 लीटर तक पानी प्रति सेकंड हम लोग आराम से निकाल सकते हैं। लेकिन अगर और तेज पानी निकालना हो तो और हैवी मोटर का यूज करके हम और तेज पानी निकाल सकते हैं, बशर्ते ग्राउंड वाटर में पानी मौजूद हो। समझ में आ रही बात है? ट्यूबवेल की बात करें तो ट्यूबवेल अगर हल्के टाइप के हैं, हल्के टाइप का ट्यूबवेल का मतलब क्या हुआ, ऐसे ट्यूबवेल जिनसे मतलब कम क्षमता का आपको यूज करना है, तो वैसे ट्यूबवेल तो 20 से 25 मीटर 30 मीटर तक की गहराई पर, 20 से 25-30 मीटर का मतलब कितना हुआ जानते हैं, 60-70 फीट 80 फीट तक की गहराई पर भी आपको ट्यूबवेल मिल जाता है, पानी आराम से मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको अच्छा ट्यूबवेल है जिससे हैवी सप्लाई लेनी है तो आपको 50 मीटर से लेकर के 200 मीटर तक की गहराई, यानी लगभग 200 फीट, डेढ़ सौ से 200 फीट से लेकर के साढ़े छः सौ, सात सौ, हज़ार फीट तक की गहराई के ट्यूबवेल भी बनाए जाते हैं, जिनसे हैवी यूज के लिए उनको यूज किया जाता है, ठीक है। अब हम लोग ट्यूबवेल तो आप लोग समझ ही गए हैं ना कि ट्यूबवेल क्या है। जितने भी आप घरों में अपने देखते हैं ना पानी जहाँ से आता है वो सब ट्यूबवेल ही है, अब वो सरकारी नल की बात नहीं कर रहा हूँ जो ओवरहेड टैंक से पानी आ रहा है, उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ। जितने भी अदर आप अपने निजी अपने बोरिंग कराएं तो वो सब ट्यूबवेल ही आप यूज कर रहे हैं, ठीक है। और ट्यूबवेल से सिंचाई करने में आप जानते हैं खेतों को भारी मात्रा में पानी चाहिए होता है, तो बहुत बड़े एरिया पर सिंचाई करना हो तो ट्यूबवेल सही नहीं होता है। ट्यूबवेल का मतलब है कि काफ़ी कम एरिया पर सिंचाई करना हो। पहले देखिए खेतों में किसी किसी के क्या होता था, पानी नहीं पहुंच पाता था, तो अपने खेत के बीच में ही छोटा सा कोई पक्का बोरिंग करा लिया है, कोई कच्चा कुआं खुदवा लिया है, जिससे उसको पानी मिल जा रहा है, ठीक है। तो हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि ट्यूबवेल जब भी बनाइए और सिंचाई के पर्पज से, अब घर में लगा रहे हैं नहाने धोने के तो वो अलग की चीज़ हो गई, लेकिन अगर आप सिंचाई के पर्पज से ट्यूबवेल बना रहे हैं तो हमेशा जैसे खेत है ना तो सबसे ऊंचे जगह पर बनाइए। क्यों? क्योंकि जब ऊंचे जगह पर ट्यूबवेल रहेगा तो बाकी खेतों में सप्लाई अपने आप अंडर ग्रेविटी क्या होगी, पहुंच जाएगी। अगर आप गड्ढे में ट्यूबवेल बना देंगे तो फिर आपको ऊपर उठा के पानी भेजना पड़ेगा। तो ट्यूबवेल हमेशा किस जगह पर, किस क्षेत्र में बनाना चाहिए, जो क्षेत्रों में सिंचाई करनी है उसके सबसे ऊंचे बिंदु पर बोरिंग करनी चाहिए, ताकि हर जगह पर वहां से ट्यूबवेल से पानी जब खींचा जाए तो हर जगहों पर पानी आसानी से क्या हो, पहुंच जाए वहां से। Is that clear? सारी बातें समझ में आ रही हैं? तो चलिए आगे हम लोग बात करते हैं कि ट्यूबवेल के फायदे और नुकसान क्या क्या हैं, ठीक है। तो अब देखिए ट्यूबवेल में सबसे पहले उसके एडवांटेजेस देख लीजिए आप क्या क्या हैं। सबसे पहले ऑन टाइम इरिगेशन, मतलब ये देखिए एक एक लाइन लिखा है मैंने, आप इसमें एक एक लाइन इलेबोरेट कर सकते हैं, ठीक है। क्या क्या है? ऑन टाइम इरिगेशन का मतलब होता है कि समय पर सिंचाई हो जाती है। आप जब चाहते हैं ट्यूबवेल को, नहर का इंतजार नहीं करना पड़ता है आपको, आप किसी के भरोसे नहीं है। एडवांटेज में सबसे बड़ी चीज क्या होती है, ऑन टाइम इरिगेशन, यानी समय पर सिंचाई होती है। लेस लीकेज एंड इवापोरेशन, अब नहरों से पानी आते आते आप जितनी डिमांड करते हैं वो पानी आप तक पहुंचते पहुंचते काफी कम हो जाता है, इस वजह से आपका नुकसान बहुत होता है। लेकिन जब अगर ट्यूबवेल आपके आसपास है खेत के, तो लीकेज और इवापोरेशन बहुत कम होगा, तो इससे क्या होता है, पानी की बर्बादी बहुत कम होती है, ठीक है ना। उसी का दूसरा रूप है नो वाटर लॉगिंग। अगर आप नहरों से पानी पहुंचा रहे हैं अपने खेतों तक, तो बीच में कई जगह पर गुल या कोर्स जो होता है वो टूटा होता है, जिसकी वजह से अगल बगल पानी जमा होने लगता है। जहां पहुंचना वहां नहीं पहुंचा, बीच में कहीं पर मेड़ कट गई है, उससे पानी निकल रहा है, जिससे गलत जगहों पर पानी फैल रहा है, उससे वाटर लॉगिंग का खतरा बना रहता है। वाटर लॉगिंग का खतरा मतलब पानी का अगर सतह पर पानी फैल रहा है तो जलग्रस्तता हो जाती है। जलग्रस्तता के कारण तमाम तरह का बीमारियां होती हैं, उस क्षेत्र का इन्वायरमेंट क्या होता है, बिगड़ जाता है पूरी तरह से। तो अगर Tubewell Irrigation का यूज कर रहे हैं तो आप बच जाते हैं वाटर लॉगिंग से। ये सब एडवांटेजेस हैं। ऑन टाइम होता है, लीकेज और इवापोरेशन बहुत कम हो जाता है, वाटर लॉगिंग पूरी तरह से खत्म ही हो जाती है लगभग। इकोनॉमिकल यूज ऑफ वाटर, पानी का वेस्ट नहीं होता है, मतलब जितने पानी की जरूरत होती है उतना ही पानी खेतों तक पहुंचता है। नहरों से लेने के चक्कर में काफी पानी का नुकसान भी होता है, जिसका कोई काउंट नहीं होता, लेकिन नुकसान में वो चला जाता है। तो इकोनॉमिकल यूज ऑफ वाटर यानी पानी का मितव्ययी प्रयोग हो जाता है इसमें, ठीक है। बेटर ड्यूटी मतलब अगर आप बेटर ड्यूटी का मतलब ड्यूटी क्या है मैं आपको अच्छी तरीके से समझा चुका हूँ। इकाई पानी की सिंचन क्षमता, अगर वन क्यूबिक मीटर पानी आप ले रहे हैं तो उससे काफ़ी ज़्यादा खेत सींच सकते हैं अगर वेस्ट ना हो तो। लेकिन अगर आप पानी वन क्यूबिक मीटर ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा वेस्ट होने लग रहा है, तो ज़्यादा सिंचाई आप नहीं कर पाएंगे। और वही ज़्यादा है कि कम सिंचाई हो पा रही है, वही ड्यूटी होती है। ड्यूटी का मतलब होता है कि, कि कोई पानी कितना खेत तक पहुंच पा रहा है, कितनी सिंचाई कर पा रहा है, वही उसकी ड्यूटी कहलाती है। तो ड्यूटी सुधरती है। ड्यूटी मतलब ड्यूटी सुधरने का मतलब क्या हुआ, किसी भी क्षेत्र में सिंचाई का काम जो है वो अगर ट्यूबवेल से किया जाए तो कम ही पानी में ज़्यादा खेत को सींचा जा सकता है, जिससे ड्यूटी क्या होती है उसकी सुधर जाती है, ठीक है। अगला चीज है remote area command. Remote area का मतलब होता है दूर का। अगर किसी जगह पर नहर का नहीं पहुंच पाया है, विकास नहीं हो पाया है कैनाल का, तब भी वहां पर हम आराम से ट्यूबवेल की सहायता से सिंचाई कर सकते हैं। यानी दूर दराज के इलाकों में जहां नहर नहीं पहुंच पाई है उस जगहों पर भी Tubewell Irrigation संभव हो पाता है, ठीक है। दूसरी चीज होता है कि ड्रॉट रिलीफ मतलब क्या होता है कि जो सूखाग्रस्त क्षेत्र होते हैं, ऐसे क्षेत्र जिनमें सूखा पड़ता है बार बार, वैसे क्षेत्रों की सिंचाई के लिए जहाँ पे कैनाल भी नहीं पहुंच पाती और इन केस चलिए कहीं पे कैनाल की सुविधा है भी, ठीक है, और वहां पर सूखा पड़ गया, वहां के तालाब वालाब यानी सब सूख गए, जो सरफेस सोर्स हैं वो सूख गए, तो फिर आपके पास विकल्प क्या बचता है, केवल अंडरग्राउंड सोर्स का। और अंडरग्राउंड सोर्स का मतलब होता है Tubewell Irrigation, ठीक है ना। तो अंडरग्राउंड सोर्स है Tubewell Irrigation अच्छा होता है, ड्राफ्ट से रिलीफ मिलता है, यानी सूखे से क्या होता है इसको रिलीफ मिलता है, ठीक है। अगली चीज क्या होती है, कैश क्रॉप फार्मिंग, यानी अगर ऐसी फसलें हैं जो बड़ी महंगी होती हैं, महंगी का मतलब होता है, जाहिर सी बात है फसलें महंगी होने के दो रीजन होते हैं, एक तो उनका बीज महंगा होना और दूसरा उनकी केयरिंग ज़्यादा करनी पड़ती है। उनको जब जितना पानी चाहिए उतना दीजिए, ज़्यादा देंगे तब भी खराब हो जाएंगी, कम देंगे तब भी खराब होंगी। तो वैसी फसलें जिनको बड़ा कंट्रोल्ड वे में उगाना होता है, जिन पर सिंचाई की मात्रा पर पूरा नियंत्रण रखना पड़ता है, वैसी फसलों के उगाने में बड़ा मदद करता है आपका कौन, Tubewell Irrigation. तो एक तरह से ये भी इसका फायदा है कि ये महंगी फसलों को उगाने में हमारी मदद करता है। सेफ बैकअप है एक तरह का। अगर आपके पास कैनाल है भी इरिगेशन के लिए, अगर आपके क्षेत्र में कैनाल है इरिगेशन के लिए, लेकिन इन केस कभी उसमें पानी मिल पा रहा है, कभी नहीं मिल पा रहा है, सिंचाई व्यवस्था आज भी उतनी दुरुस्त नहीं हो पाई है कि हर जगह पर उपलब्ध हो, तो जहां जिनके पास नहर है भी ना, वो भी बैकअप के तौर पर अपने सुरक्षा के लिए ट्यूबवेल का उपाय बनाए रखते हैं, यानी उनके लिए सेफ बैकअप का काम करता है कौन, tubewell irrigation. These are the advantage of tubewell irrigation. और व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस, क्या क्या उसके नुकसान है? तो नुकसान कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ मुद्दों पर हम लोग विचार कर लेते हैं, जैसे कि कॉस्टली है। अब जाहिर सी बात है नहर से पानी लेना उतना मुश्किल नहीं, कई जगहों पर नहरों से पानी लेना फ्री भी है किसानों के लिए, लेकिन ये कॉस्टली है। इसकी बोरिंग कराने का खर्च अगर आज के डेट में, जब मैं आपसे वीडियो बना रहा हूँ, आज के डेट में लगभग एक लाख से डेढ़ लाख रुपए इसकी अगर पक्की आप बोरिंग कराते हैं, एक पक्का बोरिंग कराते हैं, तो उस केस में बहुत कॉस्टली है, ठीक है ना। इनिशियल कॉस्ट इसकी ज़्यादा है, ठीक है। तो कॉस्टली है एक तो सिंचाई, पानी, बिजली, मतलब एक, एक होता है कि इंस्टॉलेशन खर्च होता है, मतलब इनिशियल कॉस्ट भी हाई होती है। दूसरा, जब पानी दे रहे हैं तब भी कॉस्ट है, मतलब आपने बहुत महँगी बाइक खरीद ली और वो पेट्रोल भी ज़्यादा खा रही है, तो दोनों नुकसान हुआ उसका, ठीक है ना। खरीदते समय भी ज़्यादा पैसा लगा और चलाते समय भी। एक होता है कि बहुत महँगा खरीदा तो फिर बाद में वो पेट्रोल कम खाए, तो इससे क्या होता है, फायदा हो, लेकिन इसका दोनों नुकसान है। मतलब कॉस्टली शुरू में भी होती है, यानी इसका कॉस्टली मतलब इसको सिंचाई करते समय भी ये कॉस्टली है। दूसरे नंबर पर लिखा है कि हाई इनिशियल कॉस्ट, मतलब शुरुआत में भी इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी इसकी ज़्यादा है, ठीक है। फॉर स्मॉलर एरिया, मतलब ये बहुत बड़े पैमाने पर खेती के लिए उपयुक्त नहीं है, सिंचाई के लिए छोटे एरिया के लिए सही है, बड़े एरिया के लिए सही नहीं है। That is the disadvantage of the tubewell irrigation. Needs regular care, मतलब आपको इसको नियमित देखभाल करनी पड़ेगी, कहीं कोई लीकेज तो नहीं है, कहीं पाइप तो नहीं फटा है, सक्शन में तो प्रॉब्लम नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी का जरूरत पड़ता है, एक टॉपिक इसमें नहीं लिखा हूँ तो जब लगभग अब ये मान के चलिए कि कोई अब दूसरा जनरेटर इंजन की व्यवस्था किया उसकी बात नहीं, मतलब अतिरिक्त ऊर्जा इसको चाहिए होगी, ठीक है। Tubewell Irrigation में अतिरिक्त ऊर्जा कहीं ना कहीं से आपको देनी पड़ती है। बाकी अतिरिक्त ऊर्जा का मतलब अगर आप हैंडपंप भी बनाएँगे तो आदमी अपनी ऊर्जा से चलाएगा, मतलब एक एनर्जी इसको चाहिए पानी को ऊपर खींचने के लिए, ठीक है, Tubewell Irrigation में। तो मतलब नीड्स एनर्जी, यहाँ पर एक टॉपिक आप लिख सकते हैं कि इट नीड्स नीड्स एनर्जी। हालाँकि ये एनर्जी जो होती है नहरों वगैरह केस में ग्रेविटी के कारण मिल जाती है, लेकिन ऐसे इसके केस में एनर्जी की जरूरत होती है, ठीक है ना, अलग से एक्स्ट्रा एनर्जी की जरूरत होती है। आगे नीड्स रेगुलर केयर हो गया। अब नो फर्टाइल सिल्ट, आप एक चीज जान लीजिए कि जो नहरों से सिंचाई होती है ना, उसमें कुछ मात्रा में सिल्ट भी आती है नहर में। सिल्ट की कहानी बहुत लेंदी है दोस्त, इसके बारे में तो बहुत डिटेल में बात करनी है। सिल्ट के बारे में पूरा एकदम कच्चा चिट्ठा खोलेंगे हम लोग, लेकिन अभी वो चैप्टर आने दीजिए। लेकिन इसके केस में भी जान लीजिए कि सिल्ट जो है वो कई मात्रा में खराब भी होती है और कई बार अच्छी भी होती है, क्योंकि सिल्ट में एक फर्टिल, फर्टाइल क्वालिटी होती है, सिल्ट उपजाऊ वो भी होता है, ठीक है ना। तो जब भी हम लोग नहर से सिंचाई करते हैं तो उसमें कुछ मात्रा में उपजाऊ सिल्ट चली जाती है जो खेतों के लिए अच्छी होती है। हालाँकि सारी सिल्ट अच्छी नहीं होती है, कुछ सिल्ट अच्छी होती है कुछ मात्रा में, और ज़्यादा मात्रा में हो जाए तो नुकसान करने लगती है। इसलिए हमेशा ध्यान रखेंगे कि जब इससे सिंचाई करते हैं तो इसके साथ सिल्ट नहीं मिल पाता है। सिल्ट मतलब वो छोटा महीन टुकड़ा, सॉइल मैकेनिक्स में आपने पढ़ा होगा, तो सिल्ट में बालू या सिलिका के बहुत फाइन पार्टिकल्स होते हैं जो कभी-कभी खेतों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे भी होते हैं, ठीक है, तो वो नहीं मिल पाते हैं। These are the disadvantage, ठीक है। तो I hope advantage of tubewell and disadvantage of tubewells आपको समझ में आ गया। अब हम लोग बात करते हैं किसकी, टाइप्स ऑफ ट्यूबवेल की, ठीक है ना। ट्यूबवेल के जो टाइप होते हैं, वैसे तो मैं ट्यूबवेल के टाइप बता रहा हूँ, मोटर्स के टाइप नहीं बता रहा हूँ कि आप कहेंगे sir centrifugal pump, pump is the upper most part. Pump का मतलब होता है जो ट्यूबवेल से पानी को ऊपर खींचता है, वो अपर मोस्ट पार्ट होता है। उसके बारे में आपने हाइड्रोलिक्स में पढ़ा होगा कि कोई भी पंप होता है तो किस किस टाइप का है, रिसिप्रोकेटिंग है या सेंट्रीफ्यूगल है या जो भी पंप आपने पढ़ा होगा, वो सारे पंप इस पाइप से पानी खींचने का काम करते हैं। लेकिन जो पाइप बनती है ट्यूबवेल, वो तीन टाइप की बेसिकली यहाँ पर हमने लिख रखी है। कैसी कैसी होती है, देखिए ये धरती की सतह है, ये आपका ग्राउंड लेवल है, ये ग्राउंड लेवल है सबसे ऊपर, ठीक है, ये ग्राउंड लेवल है। ग्राउंड लेवल में ये जो पी है ना वो परवियस लेयर को दिखा रहा है, ये आई इम्परवियस। इम्परवियस पे कट का निशान का मतलब there is no water flow और water holding in this layer of soil. मतलब मिट्टी की इस लेयर में ना तो पानी का कोई पर, ना तो कोई पानी का प्रवाह होगा, ना तो इसके अंदर पानी उपस्थित होगा। आई होप समझ में आ रही होंगी चीजें। तो एक चीज जान लीजिए, इसमें तीन तरह के हमने एक नंबर, दो नंबर और ये आपका हो गया तीन नंबर, तीन तरह के ट्यूबवेल हमने दिखा रखे हैं इसके अंदर। पहला ट्यूबवेल है स्ट्रेनर ट्यूबवेल। स्ट्रेनर ट्यूबवेल क्या होता है, देखिए लिखने के लिए आता है, टाइप्स ऑफ ट्यूबवेल में लिखने के लिए भी आता है कि कितने टाइप के ट्यूबवेल होते हैं, इसलिए ध्यान से सुनिएगा इसको। मैं एक ही में तीनों डायग्राम बना दिया हूँ, आप चाहें तो अलग अलग बना सकते हैं। ये जमीन का आपका सिस्टम है। अब इसमें क्या होता है ना, बोरिंग की जाती है और इस पाइप से जाहिर सी बात है सक्शन किया जाएगा, पानी को ऊपर खींचना है, सारे पाइप से एक ही काम करना है कि पानी को ऊपर खींचना है। पानी को खींचेंगे तो देखिए यहीं पर अगर एक गड्ढा इतना ही तक होता तो केवल इसी लेयर का पानी आता, लेकिन हमने यहाँ तक धंसाया हुआ है। और जहां जहां पर परवियस लेयर है, जहां जहां पर परवियस लेयर है उसके अगल बगल एक स्ट्रेनर यानी जाली लपेट दी है, ठीक है ना। स्ट्रेनर या जाली लपेटने का क्या सिस्टम होता है, क्यों, देखिए जाली भी स्ट्रेनर के भी दोस्त कई टाइप होते हैं। स्ट्रेनर भी एक अलग से टॉपिक है, लेकिन ये आपके एग्जाम में उतना ज़्यादा पूछेगा नहीं कि टाइप ऑफ स्ट्रेनर। ये जाली जो होती है ऐसे सामान्य जाली नहीं होती है, इसके भी कई टाइप के होते हैं। कहीं कहीं अंदर से स्लिट कटा होता है, ऊपर से ढका होता है। जैसे खिड़की होती है ना, खिड़की खुली हो एक तो वो खिड़की अलग है, और खिड़की के ऊपर ऐसे सनसेट दे दिया जाए तो फिर धूल और धूप तो नहीं आएंगे लेकिन रोशनी आती रहेगी। तो इस टाइप का इसमें व्यवस्थाएं होती हैं, ये जालियां कई टाइप की कटी होती हैं। तो टाइप्स ऑफ स्ट्रेनर एक अलग टॉपिक है जो पूछेगा नहीं आपसे, आप चाहें तो अपनी बुक से इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो स्ट्रेनर कई टाइप के होते हैं। तो जहां जहां पर परवियस लेयर होती है जमीन में छेद करते हैं। अब ये कैसे करते हैं इसके भी सिस्टम होते हैं, लेकिन उतना डिटेल आपको नहीं जाना। आपको बस इतना जानना है कि जमीन के अंदर होल करते हैं, होल करने के कई तरीके होते हैं, वो भी आपसे बात किया जाएगा। इम्पैक्ट कर करके इसमें होल किया जाता है, और होल के दौरान जहां जहां पर परवियस लेयर मिलती है उस उस गहराई पर ये सॉलिड पाइप है, ये एक सॉलिड पाइप है। सॉलिड पाइप में जहां जहां पर परवियस लेयर होती है ना, उन उन जगहों पर जालीदार ढक्कन बनाया जाता है, ठीक है। और इन जालियों से पानी इकट्ठा होकर के देखिए इस ट्यूबवेल में मिल जाता है, और इस ट्यूबवेल के द्वारा ऊपर क्या कर लिया जाता है, सकिंग इसकी कर ली जाती है, यानी इसको खींच लिया जाता है। देखिए यहाँ परवियस लेयर है तो यहाँ भी स्ट्रेनर, ये स्ट्रेनर, ये स्ट्रेनर, मतलब जितनी लेयर को ये काटेगा उन हर जगहों पर स्ट्रेनर लगाए जाते हैं। और स्ट्रेनर लगाए जाने का लाभ क्या है सबसे ज्यादा, क्योंकि हर लेयर से इसको पानी मिलता रहता है, इस चीज का ध्यान रखिएगा, इसको हर लेयर से पानी मिलता रहता है। कई बार जब पानी खींचते खींचते स्ट्रेनर जो होते हैं वो चोक कर जाते हैं। स्ट्रेनर चोक का मतलब, अब मान लीजिए इससे पानी खींच रहा है तो इसमें बालू वगैरह के जब पार्टिकल भर जाते हैं तो स्ट्रेनर क्या होता है, चोक हो जाता है। तो स्ट्रेनर चोक अगर हो गया हो तो उसको साफ करने के लिए उल्टा पीछे ऊपर से पानी डालना शुरू करते हैं। ऊपर से इतना तेज से दबाव से पानी डालते हैं कि जाली में भरा हुआ कचरा क्या होता है, बाहर फेंक करके साफ हो जाता है, तो स्ट्रेनर की सफाई हो जाती है। तो स्ट्रेनर ट्यूबवेल इस टाइप से ट्यूबवेल होता है। दूसरा होता है केविटी यानी कोटर, जिसके बारे में हल्का सा हिंट मैंने कल आपको दिया था। क्या है ये? ये एक ट्यूब डाली गई है, इसमें जगह जगह पर नहीं बनाया गया है, बल्कि सबसे नीचे जो एक इम्परवियस लेयर है, ये इम्परवियस लेयर है, इस यहाँ पर धंसा के छोड़ा गया है। इम्परवियस लेयर में जानते हैं आप पानी होता नहीं है, लेकिन जब इसको चला चला करके इसके कचड़े को ऊपर खींच के यहाँ पर कोटर बना देंगे, यानी कैविटी बना देंगे। कैविटी मतलब होता है एक ऐसा गड्ढा जिसमें पानी आकर के, देखिए इस परवियस लेयर का पानी जो होगा, ये परवियस लेयर है, इसका पानी इस गड्ढे में इकट्ठा होगा और इस ये पानी रिस करके नीचे नहीं जा पाएगा। क्यों? क्योंकि जानते हैं इससे रिसेगा तो इस लेयर से पानी पास नहीं होता है, इस लेयर में पानी पास नहीं होता है, तो ये इसके लिए एक सॉलिड लेयर का काम करेगा, सॉलिड लेयर का काम करेगा। इस सॉलिड लेयर से नीचे पानी नहीं जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी पानी इस गड्ढे में इकट्ठा होता है तो उसको ऊपर खींच लिया जाता है। इसको केविटी ट्यूबवेल बोलते हैं, क्योंकि ये केविटी के थ्रू पानी लेता है, ये स्ट्रेनर के थ्रू पानी लेता है। और ये स्लॉटेड ट्यूबवेल जो है वो स्लॉट के थ्रू पानी लेता है। स्लॉट के थ्रू पानी कैसे लेगा, जरा यहाँ ध्यान दीजिएगा। अच्छा एक बात बताइए, अगर यहाँ पर एक परवियस लेयर जो होती है नहीं होती, मतलब इस टाइप से होता, यहाँ पे समझिए जरा इसको, अगर ऐसा होता कि जगह जगह पर, ये इससे अलग है थोड़ा, इसको अलग समझिए कि इसकी लेयर ऐसी नहीं है, खूब अंदर तक जब धंसाए हम लोग इसको तब भी कहीं पर कोई परवियस लेयर मिली ही नहीं। ऐसा कब किया जाता है? ये दोनों तो आपको समझ में आए होंगे, लेकिन ये तीसरा वाला जो है कब ऐसा होता है? जब खूब अंदर तक हम पाइप को धंसाएं फिर भी कोई परवियस लेयर ना मिले और लास्ट में एक परवियस लेयर मिले जो वो भी काफी गहराई पर हो, तो फिर पानी केवल इसी से हम ले पाएंगे। और कोटर, कोटर इसमें बनाने न का रीजन क्या है? क्योंकि इसके नीचे कोई सॉलिड लेयर भी नहीं। कोटर कब बनता है? कोटर तभी बन पाएगा जब इसके नीचे, इस गड्ढे से पानी नीचे ना जाए। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है कि इसके नीचे पानी जा सकता है, इसके नीचे भी सॉलिड लेयर अवेलेबल नहीं है। तो जब इसके नीचे सॉलिड लेयर, लेयर अवेलेबल नहीं है और ये काफी गहराई पर है कि अब इसको धंसाना भी पॉसिबल नहीं है, तब के केस में हम एक नीचे, इसके सबसे नीचे इसी लेयर से पानी लेना शुरू कर देते हैं, इसी लेयर से पानी लेना शुरू कर देते हैं। लेकिन ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि कोटर नहीं बन पाता है। कोटर बनने के लिए निश्चित रूप से नीचे सॉलिड चाहिए, तो कोटर ना बना करके इसमें बड़ी बड़ी, इसमें स्ट्रेनर मतलब होता है पतली जाली और स्लॉट मतलब होता है झिर्री, स्लॉट मतलब होता है झिर्री, मतलब बड़ी बड़ी खांचे वाली जाली समझिएगा। स्लॉट मतलब बड़े बड़े खाने कटे होते हैं इसके नीचे, ठीक है। तो स्लॉट से जब पानी निकालते हैं हम लोग, और ये कब बनाया जाता है? जब बहुत गहराई पर जाने पर भी केवल एक ही लेयर मिल पाए परवियस जिसमें पानी हो और उसके नीचे भी कोई सॉलिड लेयर ना हो जिसकी वजह से कोटर हम लोग बना पाए या कैविटी बन पाए, तो उस केस में हम लोग कौन से ट्यूबवेल का यूज करते हैं? स्लॉटेड ट्यूबवेल का, ठीक है ना।
तो आई होप आपको ट्यूबवेल के बारे में भी टाइप ऑफ ट्यूबवेल अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। इनके डिसएडवांटेज और एडवांटेज और इनके टाइप अगर आप ध्यान से समझ लेते हैं तो इनसे भी एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं कि कितने टाइप के ट्यूबवेल होते हैं, ठीक है ना। अब स्ट्रेनर के टाइप या ट्यूबवेल धंसाने की विधियां ये सब नहीं, लेकिन एक चीज आता है, जो तालाब वगैरह होते हैं या नदियां होती हैं उनसे पानी कैसे उठा के खेतों तक पहुंचाते हैं, उसके लिए कुछ देसी मेथड भी होता है। देसी मेथड का मतलब जो पुराने समय से ट्रेडिशनली यूज होता आया है, और या फिर पंपिंग करके आप उठा सकते हैं, वो भी मेथड है। Mechanical methods are available there और desi methods are also available there. तो आपको वो दोनों भी मेथड इसके बाद वाले पढ़ेंगे हम लोग टॉपिक में, और उसके बाद ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा। और इसके एक लेक्चर में तो ये चैप्टर खत्म होगा, और उसके बाद वाला जो अगला लेक्चर हम लोगों का होगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर होगा। उसमें मैं सीधे आपको बात करूं, देखिए अभी तक आपने जितना पढ़ा वो केवल सोर्सेस और टाइप्स ऑफ इरिगेशन पढ़ रहे हैं, अभी कैनाल के बारे में आपने कुछ नहीं पढ़ा। अब कैनाल का मैं स्टार्ट करूंगा कि उसको निकालते कैसे हैं अंत से लेकर के और उसको खेते तक तो पहुंचाते कैसे हैं, वो सारे चैप्टर के बारे में बात करूंगा इसके एक लेक्चर के बाद। वो इंपॉर्टेंट भी एग्जाम के दृष्टिकोण से, तो बने रहिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।